छुट्टियां पड़ रही हैं विंटर्स की, हमें कहीं घूमने जाना है, लेकिन ये पता नहीं चल रहा डॉग को कहाँ छोड़ के जाएं। क्या हमें अपने घर छोड़ के जाना चाहिए, क्या हमें उसे अपने साथ लेके जाना चाहिए, किसी dog hostel में छोड़ना चाहिए? ये बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं मुझे। आज इन सारे के सारे क्वेश्चंस को कवर करने आया हूँ, आपको आंसर दूंगा, प्रॉपरली एक्सप्लेन करूंगा किसका क्या बेनिफिट है और क्या लॉस है। मैं Baadal Bhandaari हूँ और मैं पिछले 26 साल से डॉग्स ब्रीड कर रहा हूँ और मैं बिहेवियरिस्ट हूँ। Thank you so much आपके टाइम, प्यार और ब्लेसिंग के लिए। वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले एक ज़रूरी मैसेज आपको दे दूं। जिन दोस्तों ने आज फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं या जो पहले भी वीडियो देखते हैं लेकिन उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके डॉग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, आपके डॉग के रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है आपके दिमाग में, 99% होगा कि उसके क्वेश्चन के आंसर मैंने ऑलरेडी अपने YouTube चैनल पे डाले होंगे, उसका आंसर मैंने दिया होगा एक ब्लॉग बना के। Thank you so much. Video को कंटिन्यू कर रहे हैं। सबसे पहले तो विंटर्स हो या समर्स हो, हमें घूमने जाना होता है और डेफिनेटली पेट लवर के लिए बहुत बड़ा इशू होता है, क्योंकि हर आदमी अपने साथ में अपने डॉग को घुमाने नहीं लेके जा सकता। लेकिन अगर लेके जाना चाहे तो डेफिनेटली वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है। आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं पेट फ्रेंडली होटल का, तो उसका बेनिफिट ये होगा कि आप ऐसे होटल में रुकेंगे जाके जहां पे आपको अपना डॉग रखना अलाउड होगा। थोड़े से नॉमिनल से वो एक्स्ट्रा चार्जेस लेते हैं, मे बी 500, 1000 और 1500 तक, मैक्स 1000 के करीब लेते हैं, क्योंकि कई बार हम भी जाते हैं। तो 1000 रुपये एक्स्ट्रा देखिए आपका डॉग आपके साथ में आपके रूम में रुक सकता है, आप उसको खाना अपने साथ में लेके जाइए, सब चीज़। सबसे इंपॉर्टेंट ये रहेगा इसका बेनिफिट कि आपके डॉग को सिचुएशनल एंजाइटी नहीं होगी, आपके डॉग को लोनलीनेस नहीं फील होगा और आपको घूमने जाने के बाद में ये टेंशन नहीं होगी कि हमारे डॉग का पीछे से क्या हुआ, वो कंफर्टेबल है या नहीं। सेकंड ऑप्शन, हम उसे अपने ही घर में छोड़ के जा सकते हैं। मींस हमने जब जाना है, हम अपने डॉग के लिए उसकी बिलोंगिंग्स, जो भी उसको खाने के लिए चाहिए, उसके स्नैक्स या टॉयज या जो कुछ भी हम उसे प्रोवाइड कर सकते हैं, हम उसे वो सब चीज़ छोड़ के जाएं। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हमारे घर पे किसी ना किसी को रुकना ज़रूरी है, चाहे वो हमारा सर्वेंट है, मेड है, या आ, हमारा कोई रिलेटिव है, हम किसी को रिक्वेस्ट कर सकते हैं, या हमारे नेबर हैं, हम उन्हें बोलें कि भाई हमारा डॉग हमारे घर पे ही रहेगा, लेकिन आप इसे टाइम टू टाइम खाना देते रहना, इसका ख्याल रखना, इसको वॉक टाइम पे करवा देना। उसका बेनिफिट ये रहता है, डॉग को ये तो पता है कि आप लोग बाहर गए हैं, वो तो आप अक्सर वैसे भी जाते हैं, लेकिन डॉग कंफर्टेबल रहता है क्योंकि उसे मालूम है मैं अपने घर में ही हूँ, मेरे घर वाले तो बाहर गए हैं लेकिन वापस वो यहीं आएंगे क्योंकि मेरा घर भी इधर ही है, सामान भी इधर ही है, मम्मा पापा और भैया दीदी कहीं गए हैं घूमने और वो जल्दी वापस आ जाएंगे। सेकंड ऑप्शन थी। थर्ड ऑप्शन, हम किसी फ्रेंड या रिलेटिव के उनके घर छोड़ के जा सकते हैं जो हमारे डॉग के साथ बहुत फैमिलियर हो। मींस जो हमारा कोई ऐसा बडी है, हमारा कोई ऐसा फ्रेंड है जिसका अक्सर हमारे घर आना जाना है, या हमारा डॉग जिसके साथ बहुत घुला मिला हुआ है, सो that dog को कंफर्ट लेवल बना रहे, डॉग को ये टेंशन ना हो कि मुझे कहाँ छोड़ दिया, वो उन्हें पहचानता हो। Fourth, dog hostel.
जो dog hostel है आजकल वो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, उसके क्या बेनिफिट है, उसके क्या लॉस है, ये सब चीज़ मैं एक्सप्लेन करने लगा हूँ अभी आपको। हम अक्सर गूगल पे देखते हैं, यूट्यूब पे देखते हैं डॉग हॉस्टल्स कैसे होते हैं, आप सर्च करते हैं तो अलग अलग बहुत सारे वीडियो क्लिप्स, फोटोग्राफ्स, ये वो सब चीज़ मिलती है, लेकिन वो कितनी जेन्युइन है और क्या नहीं, ये सारी चीज़ें कैसे आप चेक करेंगे, मैं पॉइंट आपको क्लियर कर दूंगा। स्टेप वाइज किसी भी पॉइंट को मिस नहीं करना, एंड तक वीडियो को जरूर देखना, because it's about life of your dog. हम अपने फर बेबी को ऐसे किसी के हवाले नहीं करके जा सकते। सो, सबसे पहले तो हमें ये करना है, हमें अपने डॉग को जहाँ पे भी हम छोड़ के जाना चाहते हैं उस हॉस्टल के बारे में जब आपको जब पता चलता है आप वहाँ पे विजिट कीजिए। एक ही बार नहीं करना, दो तीन अलग बार कीजिए, अलग अलग टाइम पे कीजिए, कभी भी ऑफ एंड ऑन कीजिए। कॉल नहीं करके जाना कि हाँ जी हम आधे घंटे में हॉस्टल देखने आ रहे हैं, तो वो अपने पूरे हॉस्टल का जो नक्शा है वो बदल देंगे, मीन्स वो उसे टोटल नीट एंड क्लीन कर देंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि कोई गेस्ट आ रहा है जो अपना डॉग छोड़ के जाना चाहता है। एकदम से सरप्राइज विजिट दीजिए तो आपको एक्चुअल में पता चलेगा कि वहां पे डॉग की कंडीशन क्या है, जो बाकी डॉग्स हैं उन्हें किस कंडीशन में रखा गया है, क्या उनको पानी प्रोवाइड किया है, अगर पानी प्रोवाइड किया है तो क्या वो यूटेंसिल जिस बर्तन में पानी प्रोवाइड किया है वो साफ सुथरे हैं। इसके अलावा क्या उन्हें खाना दिया है, अगर खाना दिया तो फूड क्वालिटी क्या थी, बेड प्रोवाइड किए हैं या नहीं। अगर गर्मियां हैं तो बेड नहीं भी होंगे तो चलेगा, लेकिन सर्दियों में विंटर्स में बेडिंग ज़रूरी है, एक चीज़। दूसरा, आपने ये देखना है कि वहाँ पे कितनी ज़्यादा स्टिंकी स्मेल है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, जब हम dog hostel में जाते हैं it should be neat and clean. वो उसको डिसइंफेक्टेंट डाल के क्लीन किया होना चाहिए अच्छे से। अगर फिनाइल वगैरह की स्मेल आ रही है तो भी आपको वहाँ डॉग छोड़ने की नौबत नहीं होनी चाहिए, आपको नहीं छोड़ना चाहिए, because dog के लिए, डॉग की स्किन के लिए फिनाइल जो है वो बहुत वर्स्ट है। एक पॉइंट और क्लियर करता हूँ, अगर वहाँ पे नीट एंड क्लीन सिस्टम है तो आपको ओके करना चाहिए, एक पॉइंट। अगर नीट एंड क्लीन नहीं है तो वहीं से आपको अपने डॉग को वहाँ हॉस्टल छोड़ने की जो सपना है उसको छोड़ देना चाहिए। थर्ड थिंग, अगर आप अपने डॉग को वहाँ पे छोड़ते हैं तो आपको उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखनी चाहिए कि क्या हम जहाँ पे डॉग को छोड़ रहे हैं वहाँ पे घुमाने के लिए कोई जगह है। आपके डॉग को शुशु भी आएगा, वो पॉटी भी करेगा, आप उसे डेली वॉक के लिए लेके जाते हैं, क्या उनके पास ये फैसिलिटी है, क्या उनके पास इतना सफिशिएंट स्टाफ है हॉस्टल वालों के पास में कि वो हर डॉग को वॉक करवा सके, शुशु करवा सके? क्या उनके पास कोई ऐसा एरिया है जहां वो जाके शुशु पॉटी करवाएं, या छत पे ही करवा दे रहे हो, बहुत सारा ढेर लगा हुआ और गंदगी और स्मेल और वो सब चीज़ है ना। पैब्लो, हम आप ही की बात कर रहे हैं। ये चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये, क्या वहाँ पे सीसीटीवी कैमराज लगे हुए हैं? अगर लगे हुए हैं तो क्या वो उसका एक्सेस आपको देंगे? मींस अगर आप अपने डॉग को वहाँ छोड़ के जाएंगे तो क्या आपके पास में ऐसा फैसिलिटी होगी कि आप कभी भी सीसीटीवी कैमरा को ऑन करके अपने मोबाइल पे देख सकें कि आपका डॉग किस कंडीशन में बैठा है, वो बैठा है, खेल रहा है, उसको टाइम पे खाना मिल गया, दिख गया या नहीं, पानी पी रहा है कि, कि नहीं, उसकी ब्रशिंग हुई या नहीं।
उसका कंफर्ट लेवल कितना है। एक पॉइंट बताता हूँ आपको, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि बादल बादल सर क्या बात कर रहे हैं। प्रैक्टिकल बात ही है कि अगर मैं अपने बच्चे को, तीन साल के बच्चे को भी छोड़ के जाता हूँ कहीं पे, हम किसी हॉस्टल में या क्रच वगैरह में छोड़ के जाते हैं थोड़ी देर के लिए, तो हमारा बच्चा हमें बताता है कि पापा मेरे साथ में मैम ने गुस्सा किया। वो बताएगा कि मैम ने मुझे प्यार किया या नहीं, मुझे खाना दिया या नहीं, और खाना दिया तो क्या दिया था, आपने खाया था या नहीं। ये सारी सारी चीज़ें ह्यूमन बेबी बता सकता है, वो बोल के बताएगा, उसकी भाषा हम समझ पाएंगे। लेकिन जब हमारे डॉग की बात होगी तो हमारा डॉग चाह के भी हमें अपनी पूरी की पूरी बात एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा कि पापा मुझे टाइम पे खाना मिला या नहीं, मुझे केयर हुई या नहीं, मेरी ब्रशिंग हुई या नहीं, वहाँ पे मेरे साथ किसी और डॉग ने फाइट तो नहीं की, क्या जो जगह पे मैं बैठा था वो साफ़ सुथरी थी, नीट एंड क्लीन थी, मुझे टाइम पे शुशु पॉटी के लिए लेके गए या नहीं। ये सारी की सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे हॉस्टल्स बहुत अच्छी फैसिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं, ऑफ कोर्स करते हैं, सभी हॉस्टल्स गलत नहीं होते। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, आज की डेट में बहुत सारे लोगों ने थोड़ी सी जगह में डॉग को ले लेते हैं, आपने कहीं जाना है, बोलते ठीक है भैया इतने पैसे लेंगे हम डॉग को रख लेंगे। मेरे बहुत सारे क्लाइंट्स हैं जिनके साथ में ऐसे ऐसे हैपनिंग हो चुकी है, मिस हैपनिंग हो चुकी है डॉग्स के साथ में। मीन्स एक मेरे क्लाइंट ने मुझे बताया कि भैया हम अपने डॉग को वहाँ छोड़ के गए थे, दूसरा डॉग कहीं से खुल के आ गया और उसने मेरे लैब्राडोर को बहुत बुरे वाला बाइट कर दिया, वो जर्मन शेफर्ड डॉग ने बाइट कर दिया और उन्होंने हमें बताया तक नहीं कि ऐसा कुछ होगा। जब हम वापस आए हैं तब उन्होंने बोला जी आप जिस डॉक्टर, तीन दिन बाद उन्होंने बोला आप जिस डॉक्टर को दिखाते हैं आप उनको दिखा लीजिए। एक और पॉइंट क्लियर करता हूँ, सॉरी बीच में से बात आई, जिस हॉस्टल वाले के पास आप छोड़ के जा रहे हैं आप ये भी क्रॉस चेक कीजिए क्या उनके पास ऑन कॉल डॉक्टर है, उनके पास में वो फैसिलिटी है कि इन केस अगर आपके डॉग की तबीयत खराब होती है तो क्या वो डॉक्टर प्रोवाइड करेंगे, आपके बच्चे की केयर हो जाएगी प्रॉपरली, या वो वेट करेंगे कि चार दिन बाद आप आएंगे तो आप चेक करवाएंगे या हफ्ते बाद आप आएंगे तो चेक करवाएंगे। बहुत बारी ऐसा भी होता है हॉस्टल में हम अपने डॉग को छोड़ के जाते हैं जो कि नीट एंड क्लीन हॉस्टल नहीं है, गंदा है, वहाँ पे शुशु किया, वहीं पॉटी की हुई है, डॉग भी बेचारा वहीं पे बैठा हुआ है, तो उससे क्या होता है डॉग को स्किन इन्फेक्शन आ जाती है, बहुत बुरे वाली स्किन इन्फेक्शन आ जाती है। बहुत बारी होता है वो ऐसी इन्फेक्शन आती है जो कंटिन्यू चलती रहती है, आपको छः छः महीने अपने डॉग को ट्रीट करवाना पड़ता है क्योंकि जो स्किन के टिश्यूज एक बार अगर डिस्टर्ब होंगे तो उनको सॉर्ट आउट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। एक और प्रॉब्लम आती है समटाइम्स वहाँ पे गंदा अगर अनहाइजीनिक कंडीशंस होंगी तो आपके डॉग को वहाँ से पार्वो भी हो सकता है। नेक्स्ट स्टेप बताता हूँ आपको, अगर ये सब चीज़ें नहीं है फिर आपको ये भी देखना है कि खाना जो वो प्रोवाइड कर रहे हैं क्या वो फ्रेश फूड प्रोवाइड कर रहे हैं, क्या वो पैक्ड फूड प्रोवाइड कर रहे हैं और किस ग्रेड का किस क्वालिटी का है। ऐसा तो नो, ऐसा तो नहीं है कि दो दिन से बना के रखा हुआ डॉग ने नहीं खाया तो भी वही वो दिए जा रहे हैं। ये सारी की सारी चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब हम घूमने जा रहे हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने बच्चे को, अपने फर बेबी को जेल में डाल के जा रहे हैं या उसको हम कोई पनिशमेंट देना चाह रहे हैं। कोशिश कीजिए अगर आप अपने डॉग को अपने साथ में लेके जा सके।
अगर नहीं लेके जा सकते, कुछ ऐसी मजबूरी है कि हमें कहीं से कहीं दूर जाना है, फ्लाई करके जाना है कुछ भी, तो मेक श्योर हम उसे अच्छे और कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में छोड़ के जाएं, ताकि आपको रिग्रेट ना हो, आपको बाद में दुख ना हो, तकलीफ ना हो कि हमने अपने डॉग के साथ जस्टिस नहीं किया। जैसे अगर आप किसी अच्छे नीट एंड क्लीन हॉस्टल में छोड़ के जाते हैं जहाँ पे अच्छा डिसिप्लिन है, सिस्टम चला हुआ है, और वहाँ पे ऑनर के साथ मिलके देखिए और ये देखिए कि ऑनर कितना इन्वॉल्व है अपने बिजनेस में, वो इस चीज़ के लिए कितना लुक आफ्टर करता है। बिकॉज अगर वो सिर्फ अपने एम्प्लॉयज़ पे डिपेंडेंट है तो बहुत बारी ऐसा होता है कि जब ऑनर के आने का टाइम होगा तो वो उसे नीट एंड क्लीन कर देंगे, स्पेशली तब अगर कोई कैमराज नहीं लगे हुए। लेकिन अगर कैमरा लगे हुए हैं तो वो आपके लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग और फैसिलिटी हो सकती है। ये जो वीडियो बनाया है ये उन दोस्तों के लिए बनाया जो लोग घूमने जाना चाहते हैं, कभी अपने डॉग को लेके जा सकते हैं, कभी नहीं लेके जा सकते। बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे एन नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे, उनको मैंने कवर करने की कोशिश करी इस वीडियो में। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, आपको काम का लगा होगा और पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ अभी तक तो प्लीज़ थोड़ा सा रिक्वेस्ट है आपसे कि आप इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि जब आप लाइक करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन मिलती है। और चलिए देखते हैं कि क्या आने वाले 48 आवर्स में आप इसे 2000 लाइक्स देते हैं या नहीं। अगर आप 2000 लाइक्स देते हैं तो मेरे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग होगी, आपका बहुत सारा प्यार होगा मेरे लिए और मेरी तरफ से भी बहुत ज़्यादा प्यार होगा, क्योंकि मैं और कुछ बेहतर से बेहतर वीडियो वो बनाने की कोशिश करूंगा जो आपके डॉग के लिए बहुत हेल्पफुल और आपके लिए भी हेल्पफुल हो। अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया हुआ तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए विदाउट एनी हेजिटेशन। ये मत सोचिए कि अच्छा सब्सक्राइब करने से क्या होगा। सब्सक्राइब करने का सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आप कभी भी किसी भी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे वीडियो मिस नहीं करेंगे, कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो मिस नहीं करेंगे, और आपको ये पता रहेगा कि मैं कब लाइव आने वाला हूँ और ये सब चीज़ मैं अपनी कम्युनिटी में अनाउंस करता हूँ किस टाइम पे आने वाला हूँ। Thank you so much. Sign दिया करेंगे मुझ पे, आप पे, आपके सारे फर बेबीज पे, मेरे सुंदर से पैब्लो के बच्चे पे। Thank you so much, love you all, bye bye.
Dog your friends forever.